ग्रह नक्षत्र तारे और सितारे बदलते हैं अपनी चाल और आपके आचारी बताते हैं आपके राशियों का हाल मित्रुख सादर जैसी कृष्ण हमारे यूटूब चेनल में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है मैं हूँ आपके साथ आचारेधर मेंदर शास्त्री, आज हम आपको बताने जा रहे हैं देनिक राशीफल, यह राशीफल है 17 सितंबर 2023 रहिवार का दिन है, भादरबद महा के शुकलपक्ष की द्वितियात इती है, हस्त नक्षत्र होगा तथा कन्या राशी में चंद्रमा ब वस्पष्चिम दिसा की यात्रा करना बहुत जड़ आवश्यक हो, तो पान खाकर के यात्रा का आरंब कर सकते हैं, राहुकाल जो कि शाम को साड़े चार बजे से शुरू होकर के छे बजे तक रहेगा, इस दोरान किसी भी प्रकार का शुब एवांगलिक कारिक्रम आपको स तो ग्रहो के राजा सूरी देव सिंग राशी में, वही चंद्रमा कन्या राशी में, मंगल ग्रह कन्या राशी में, बुद्ध ग्रह सिंग राशी में, देव गुरु ब्रहस पती जोकी मेंस राशी में, शुक्र ग्रह करक राशी में, शनिडेव कुम्ब राशी में, तथा केतू ग्रहब तुला राशी में विराजित रहेंगे इस देनिक ग्रह गोचर के अनुसार मेश मिथुन सिंग तुला ये चार राशी यां सबसे अधिक भागिशाली रहने वाली है कारिक्षितर में इनको उन्दती और प्रगती के उत्तम और उसर प्राप्त होंगे धन प्रगती आस्त शाम को 6 बच के 19 मिनिट पर होगा चंद्रोदय 8 बच करके 13 मिनिट रात में होगा एवं चंद्रमा का अस्त 8 बच के 10 मिनिट अगली सुबह होगा शुब मुहुर्त की अगर हम बात करें तो रविवार के दिन शुब मुहुर्त सुबह नो साड़े साथ बज तक रहेगा चर लाब और अमरत उसके बाद यने देड़ बज़े से लेकर के फीं बज़े तक शुब हाई रहाओ मढ़ी समय होगए को सब्पaber हुर्त इस दौरान को आप कोई भी शुबह काम करेंगे मांगलिक कारी करेंगे तो आपको अडिक से अडिक फाईदे का सही योग बन सकता है अब हम आपको मेश से ले करके मीन सभी बारा राशी वालों का दैनिक राशी फल पताने जा रहे हैं हमारे इस ग्यान वर्दक वीडियो को अन्त तक जरू देखिएगा और देखने के बाद अधिक से अधिक लोगों को शेयर भी करिएगा तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं मेंस राशी की परिवार और फाइनेंस संबंदित कुछ महत्वपूर्ण सकरात्मक परिनामा के सामने आएंगे पिछले कुछ समय से चली आ रही उतल फुतल भरी जिंदगी से कुछ राहत मिलेगी योवा वर्ग अपने भविशे से संबं से जांच पड़ताल अवश्य करे अपने साथ काम करने वाले लोगों से रिस्तिदारों से या पड़ोसियों से आपको मधुर संबंद बना करके रखना चाहिए उपाई के रूप में घर से निकलते समय सौफ और मिस्री खाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आप उससे संबंदित अपरत्याशित लाब होने वाला है घर के बड़े बुजुर्गों का प्रेम और आशिरवात बना रहेगा किसी नजदी की संबंदी या रिस्तिदार वारा कोई शुब सूचना या अच्छा समाचार मिलने से घर में खोशियों का माहौल नर्मित होगा आपको एक नई जम्मेदारी नया काम आगे बढ़ने का आउसर भी प्राप्त होगा आउसाई गतिविधियां पूरवत रहेगी लेकिन आप जो भी काम करेंगे उसके आगे चलकर के बहुत अच्छे परिणाम आपको प्राप्त हो सकते हैं उपाई के रूप में गनेश जी मोज मस्ती में भी कुछ समय आपका व्यतित होगा सूजबूच से लिए गए निर्णे आर्थिक रूप से आपको और अधिक मजबूत और सक्षम करेंगे काम को पूरा करने के प्रती उत्साह बना रहेगा किसी जर्वतमन मित्र की मदद करनी पड़ेगी परन्तु अपने बजट का ध्यान भी अवश्य रखे भाई बहनों या सगे संबंदियों से लेकर छुटी मुटी बात को लेकर के वैचारिक मदभेद उत्पन हो सकते हैं बहतर होगा कि अधिक वाद विवाद में ना पड़े करिक्षित्र में सभी नड़ने स्वयम ले किसी की मदद के बज में गाई को रोटी और गुड़ खिलाना आपके लिए शुफल दाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक नो होगा भागिशाली रंग आपका हारा होगा अब हम बात करते हैं करकराशी की अपने संपरकों का दाईरा और अधिक विस्तरत करे आपके लिए यही फाइदेमन साबित होगा महत्त पूर्ण तथा अनुभवी व्यक्ति के साथ आपका समय वितित होगा इसके सकरात्मक परिनाम भी आपको प्राप्त होंगे घर में महमानों के आगमन से उस्त्सव भरा माहूल रहेगा अपरिचित लोगों से व्यवार करते समय अपने गतिविधियों को उनके समक्ष जाहिर न करे अन्यथा आपको नुक्सान हो सकता है कभी कभी स्वभाव में तनाव और चिर्चरापन आपको अपने लक्ष से अब हम बात करते हैं सिंग राजी की आज अपने सपनों तथा महत्वा कांक्षाओं को पूरा करने का दिन है अब जिस काम को भी करने की मन में ठान लेंगे उसे पूर्या करके ही दम लेंगे भाईयों के साथ चल रहा विवात समाप्त हो जाएगा तथा आपसी संबंद मध भाउकता में आकर कोई भे निरणे न करे तथा नकारत्मक प्रबत्ति के लोगों से दूरी बना करके आपको रखना चाहिए उपाई के रूप में पीपल के पेड के नीचे काले उड़त चड़ाना आपके लिए शुपलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक दो हो भागिशाली रंग आपका औरेंज होगा अब हम बात करते हैं कन्या राशी की आज आप उत्सहा से परिपोर्न रहेंगे महमानों की आओ भगत में समय आपका वेतीत होगा दो पहर के बाद अपरत्याशित लाप की इस्तिती बन रहे अचानक धानलाब होगा या कोई अच् न रखे किसी व्यक्ति से पैसे संबंदी लेंदेन करते समय वाद विवाद की इस्तिती उत्पन हो सकती है घर के किसी सदस्ति के स्वास्त संबंदी चंता आपको परिशान करेगी और उपाई के रूप में गनेश जी को बैसन से मनी मिठाई चड़ाना आपके लिए शुफ प्रत्सिद्ध होगी अगर कोई प्रापर्टी संबंदी मामला अटका हुआ है रुका हुआ है तो आज उससे संबंदित कोई कारी संपन हो सकता है इसलिए प्रयासरत रहे बच्चे सकरत्मक गती विधियों में व्यस्त होंगे आलसी को अपने उपर हावी न होने दे और अ अगर व्यापार में किसी पार्टनर संबंदी कारी को करने का प्लान बना रहे हैं तो फाइदेबंद रहेगा इसलिए उस पर तुरंत अमल करे व्यार्थि की गती विधियों पर समय नस्त न करे इसका नकरत्मक प्रभाव आपके कारिस्तल पर पढ़ सकता है और उपाई के रूप में मा दुरगा के मंदिर में सिंदूर चड़ाना आपके लिए शुफल दाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक पांच होगा भागिशाली रंग आपका लाल होगा अब हम बात करते हैं व्रश्चिक रासी की आज प्रकृति आपको कोई बहतरीन मौका प्रदा संतान संबंदित कोई चिंता आपको परिशान करेगी अपने अहम को नियंतरन में रखना आती आवश्यक होगा परोसियों से किसी बात को लेकर के वेचारिक मदभेद की उस्तिती उत्पन हो सकती है बहतर होगा कि फाल्तु की बातों पर ध्यान न देकर अपने काम से मतलब रखे और उपाई के रूप में हनुबान जी के मंदिर में यदि आप कोई भी फल चड़ाएंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक तीन होगा भागिशाली रंग आपका गुलाबी होगा अब हम बात करते हैं धनूराशी की दिन की शिर बच्चों के साथ बेटकर उनकी समस्याओं का समाधान करने में आपको खुशियां प्राप्त होगी और आत्मेश्वास भी बढ़ेगा उपाई के रूप में शंकर भगवान को कच्चा दूद और जल मिलाकर के चड़ाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक चार होगा भागिशाली रंग आपका लाल होगा अब हम बात करते हैं मकर राशी की आज किसी दिर्ग कालिक लाब की योजना पर कारी शुरू हो सकता है पिछले कुछ समय से चली आ रही किसी चिंता का समाधान मिनने से मानसिक शांती आपको अनुभव हो हनुमान जी के मंदिर में काले तिल चड़ाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक दो होगा भागिशाली रंग आपका पीला होगा अब हम बात करते हैं कुम्पराशी की आज आपको किसी बड़े व्यक्ति के साथ मुलाकात होगी पुराने म परिवर्तन संबंदी योजना बनेगी नोकरी बदलने के बारे में भी आप विचार कर सकते हैं और उपाई के रूप में भगवान विश्णू जी के मंदिर में केला चड़ाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक तीन होगा भागिशाली र पुके हुए कारियों में आज कुछ गती आईगी आप अपने अंदर अत्याधिक आत्म विश्वास महसूस करेंगे आप कोई ऐसा निर्ने लेंगे जो आपके लिए फाइदमन साबित होगा संतान पक्ष की तरफ से कोई चिंता दूर होने से घर में खुश्णुमा माहुल निर्मित होगा अपने क्रोधव जित पर नियंतरन रखे इसका असर पारिवारिक व्यवस्था पर पढ़ सकता है और उपाई के रूप में माता महलक्षमी को पीला फूल चड़ाना आपके लिए शुफल दाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक एक होगा भागिशाल अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी और इसी समय सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिए आपको और आपके पूरे परिवार को सादर जैसी कृष्ण सादर धन्यवाद